विदान सवाच चुनाव से पूर्व, कॉंग्रेस सद्यक्ष राउल गांधी का दस दिन के अंदर किसानों का दो लाग तक का करता माफ अब कॉंग्रेस के गले की हड़ी बनता दिखाई दे रहा है जहां बोपाल में मुख्यमंतरी कमलनाथ किसानों के नामों के बंडलों को शिवराज सिंग के पास भीज रहे हैं वहीं दूसरी और पूर मुख्यमंतरी सिवराज सिंग चोहान और पुलिंदों को जुटा बता रहे हैं किसानों को मुद्धों को लेकर जहां बोपाल में गमसान मचा हुआ है वंच जमीनी स्तर पर भी स्थीती कॉंग्रेस के लिए सुकद नहीं है जग जगे कॉंग्रेस के नेताओं को किसानों का भारी विरोत का सामना करना पड़ रहा है ऐसा ही हुगा मद्धि प्रिदेश की गुणा लोग सभा में जब कॉंग्रेस के मासाचीव और पश्ची मुत्र प्रिदेश के प्रवारी जोतिरादित सिंधिया को सरयाम अपने मतदाताओं के सामने दवंगई का सहरा लेना पड़ा मामला उस समय का है जब सिंधिया जन सभाओं को संभोधित करते हुए गुणा लोग सभा के गाउं करोत पहुचे थे और वहाँ जब सभा चल रही थी तब एक किसान ने अपने सांसाच जोतिरादित सिंधिया के सामने अपने करजमाफी को जुटा बताया अपने घर पर पुली द्वारा बार बार चक्कल लगाने को लेकर भरी सभा में सरयाम जोतिरादित सिंधिया से करजमाफी के जुट को लेकर जवाब मांगा किसान के उपर होते ही कॉंग्रिस के पदा दिकारी और कारकर्ता उस किसान पर आकरामाख हो गए किसान को जवरदस्ती धका दिकार सिंधिया के पास ले गए 37 जोतिरादिस सिंधिया ने बलपूरवक उस किसान को चुप कर बैठाने की कोशिश भी की लेकिन बाग किसान जब जोतिरादिस सिंधिया के बार बार कोशिश करने के बाद भी जमीन पर नहीं बैटा इस दौरान हमारे संबादाता दौरा घटना को कवर करते समय रोकने का भी प्रयास जोतिरादित सिंद्या के दवंग कॉंगरेस से कार करता हूं के दौरा किया गया तक जाराई जो भी का गया गया हुआँ जो भता हुआँ जो जो करता हुआँ मैट मराची mı फाक शेट्या कै थिए लादि जालन BOBंग दो जोоки है लोका मरे नभी ओडना तक दोडना।